क्या बिहार की सियासत में कुछ बड़ा होने वाला है? लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने अपने एक बयान से हलचल सी पैदा कर रखी है। हम आपको बताते हैं कि चिराग पासवान ने ऐसा क्या कहा जिससे यह चर्चा काफ़ी तेज हो गई है कि बिहार की सियासत में उथल पुथल मचने का समय आ गया है या फिर जल्द ही आने वाला है। दरअसल चिराग पासवान ने यह कहा कि 2004 में एक बार ऐसा दिन आया था जब कांग्रेस की बॉस सोनिया गांधी उस वक्त हमारे पिता रामविलास पासवान से मिलने पैदल ही उनके घर पहुंच गई थी। ठीक यही दृश्य इस बार भी देखने को मिला है जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लालू यादव के आवास पर यानी राबड़ी आवास पर पहुंच जाते हैं उनसे मिलने के लिए, वो भी पैदल। आखिर ऐसी कौन सी बात हो गई? क्या यहाँ पर मध्यावधि चुनाव होने वाला है या फिर कोई और सेटिंग से बिहार में सत्ता परिवर्तन होने के आसार दिखाई पड़ने लगे हैं? इन तमाम मुद्दों पर सुनिए चिराग पासवान क्या कुछ कह रहे हैं।
खेला तो भाई होगा ही, क्यों नहीं होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पैदल चले जाते हैं लालू जी के इफ्तार में, इतने सालों से तो वो गए नहीं, हाँ, और आज पैदल चलकर, भाई पैदल मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे लिए मायने रखता है पैदल चलकर जाना, क्योंकि 2004 में ऐसे ही सोनिया गांधी जी मेरे नेता आदरणीय रामविलास पासवान जी से मिलने उनके आवास पर पैदल चलकर गई थी। और ठीक एक दिन पहले जब अगले दिन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी बिहार का दौरा करने वाले हैं, वो बिहार आने वाले हैं, उससे एक शाम पहले, इससे पहले की तो इफ्तारों में वो नहीं गए। 17 के बाद से मुझे कोई ऐसा विजुअल नहीं याद कि ऐसे कार्यक्रम 17 के बाद कई बार हुए हैं लालू जी के आवास पर, राबड़ी देवी, आदरणीय राबड़ी देवी जी के आवास पर मैंने कभी नहीं देखा कि उसमें मुख्यमंत्री जी कभी गए हों। बट बहरहाल जिस तरीके से वो गए हैं, और देखिए विरोधाभास तो है ना, एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा हो ये तो कोई नहीं कह सकता ना। निरंतरता में विरोधाभास घटक दलों के बीच में, जनता दल यूनाइटेड भाजपा के बीच में देखने को मिला, पेगासस को लेकर, जातीय जनगणना को लेकर, विशेष राज्य के दर्जे को लेकर, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर, हर चीज़ को लेकर विरोधाभास है। और ये बात मैं शुरू से कहता रहा हूँ कि ये सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी, ये असंभव है। बहुत जल्द बिहार में मध्यावधि चुनाव होंगे और या फिर किसी और तरीके से अगर सरकार परिवर्तित होती है। नहीं भाई, मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूँ, बट हाँ राजनीतिक जानकारी के अनुसार इतना ज़रूर बोलूँगा कि ज़रूर कुछ ना कुछ तो होगा।
तो सुना आपने, चिराग पासवान ने यह कहा है कि भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के बीच विरोधाभास है, कई मुद्दों पर एक दूसरे से अलग राय है और गठबंधन में विरोधाभास का कुछ न कुछ जरूर मतलब होता है। इसी को हवाला देते हुए चिराग पासवान ने अपनी प्रतिक्रिया दी और तर्क के साथ बताया कि यह डंके की चोट पर है कि यह सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलने वाली है, बड़ा बदलाव होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि जदयू और भाजपा का गठबंधन ये पूरे 5 साल चले यह असंभव सा प्रतीत होता है। ऐसे में यह तय माना जा रहा है कि नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं और इस दौरान अगर आप देखें तो कई सारी ऐसी गतिविधियां हो रही हैं जो संदेह की दृष्टि से बिहार की सियासत में देखी जाने लगी हैं। आप देख रहे होंगे कि एक और वीडियो सामने आया था जिसमें दिख रहा था कि नीतीश कुमार अपने ही पार्टी के वरिष्ठ नेता वशिष्ठ बाबू से मिलने उनके घर पहुंच जाते हैं और जदयू के संगठन पर चर्चा की जाती है, मगर खुलकर कोई बात सामने तो आती नहीं है कि यह मुलाकात किस दिशा में जाने वाली है। लेकिन परिस्थिति यह बताती जा रही है कि बिहार की सियासत में कुछ बड़ा होने वाला है। अगर चिराग पासवान की बात माने तो शायद सत्ता पलट या फिर मध्यावधि चुनाव की बात जो वो बता रहे हैं वो सच साबित होती दिखाई पड़ सकती है। इसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन बीते कुछ दिनों से जो भी सियासी घटनाक्रम चल रहे हैं वह कहीं ना कहीं इस ओर इशारे कर रहे हैं कि नीतीश कुमार या तो अपना बोरिया बिस्तर समेटने वाले हैं या दिल्ली जाने वाले हैं या फिर सत्ता परिवर्तन के बाद कोई बड़ा फैसला देखने को आपको बिहार में मिल सकता है।